परिचय रानी गाउं में रहती है वहाँ अपनी चचेरी बेहन रीता के घर पर आई है रीता का घर रानी के घर से बड़ा और मस्बूत है इसमें बहुत सारे कमरे हैं जबकि रानी के घर में केवल दो ही कमरे हैं रीता की मा बढ़ी रसोई में भोजन बनाती हैं, जबकि रानी की मा अपने गाओं के घर के खुले पिछवाडे यानि पीछे वाले हिस्से में भोजन बनाती हैं, इस अध्याय में आप मकानों के बारे में जानेंगे. आओ सीखें घर को परिभाशित करना घर की आवशक्ताओं यानि जरूरतों को पहचानना कच्चे तथा पक्के घरों में अंतर करना विभिन प्रकार के आवासों की सूची बनाना घर बनाने वाले लोगों के नाम जानना अपने घर को जानना मनुष्य अपने परिवारों के साथ घरों में रहते हैं दीवारों, फर्श, दर्वासों और खिड़कियों से मिलकर बना होता है. एक खर में कई कमरे हो सकते हैं, जैसे ड्राइंग रूम यानि बैठक, डाइनिंग रूम यानि खाना खाने का कमरा, बेटरूम यानि सोने का कमरा, रसोई, बाथरूम यानि स्नान घर और गोदाम यानि स्टोर रूम होते हैं, घर की आविशक्ता. एक घर हमें निम्न चीजों से बचाता है, गर्मी से, सर्दी से, बारिश से, हवा से, जानवरों से और चोरों से. हम घरों में खाते हैं, सोते हैं, काम करते हैं, हसते तथा रोते हैं, इसलिए हम सभी को रहने के लिए घर की आविशक्ता होती है, घरों के प्रकार. घर मजबूत या कमजोर हो सकते हैं, गावों में घर मिट्टी तथा घास फूस से बनाए जाते हैं, ऐसे घरों को कच्चे घर कहते हैं, ये कमजोर होते हैं. कस्बूँ तथा शेहरों में घर इंटों तथा सिमेंट से बनाए जाते हैं, ऐसे घरों को पक्के घर कहते हैं, ये मजबूत होते हैं. कुछ अन्य आवास, घर आमतोर पर भूमी पर बनाए जाते हैं, लेकिन कुछ घर जल और पेड़ों पर भी बनाए जाते हैं, जल घर नावों पर बनाए जाते हैं, इन्हें नौका घर कहते हैं. पेड़ वाले घर लकड़ी के बने होते हैं, बहुत ठंडे स्थानों पर घर बर्फ के बने होते हैं, ये इगलूस कहलाते हैं, घर निर्माता यानि घर बनाने वाले. आउ जानते हैं कि घर कैसे बनता है सबसे पहले एक वास्थुकार यानि आर्किटेक्ट घर का डिजाइन बनाता है इसके बाद इंजीनियर और मस्दूर इंटों और सिमेंट का उप्योग करके घर का निर्माण करते हैं एक नया घर बनाने में धन यानि पैसे और समय दोनों ही खर्च होते हैं इसलिए हमें अपने घरों का ध्यान दखना जाएए हमने क्या चर्चा की? घर वह जगा है जहां पर हम अपने परिवार के साथ रहते हैं कच्चा घर कमजोर होता है तथा यह मिट्टी तथा घास फूस से बना होता है पक्का घर मस्बूत होता है तथा यह इंट और सीमेंट से बना होता है एक घर हमें सर्थी, गर्मी, हवा, बारिश, जानवरों और चोरों से बचाता है वास्तुकार यानि आर्किटेक्ट, इंजीनियर और मस्दूर ये सभी लोग मिलकर घरों का निर्मान करते हैं झाल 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 झाल